कुश्चन 44 इसमें दे रखा है कि अगर एक बोट है एक उसे उपर से देखा जा रहा है तो उसका एंगल ऑफ जो डिप्रेशन हो 60 डिग्री है और वो बोट चल के यहां पहुंच जाती है तब उसका एंगल ऑफ डिप्रेशन जो हो जाता है 45 डिग्री रह जाता है तो हमें इस कुश्चन पूछा गया है कि जब वो इतने डिस्टेंस अली तो इसकी स्पीड कित्ती होगी अगर वो दो मिनट लेती है इस डिस्टेंस हो कवर करने में अग्स माल लेते हैं अब यह 45 डिग्री तो यह तो कॉट 45 जो होगा वह दिस अगर हम इसे ए मालने इसे बी मालने इसे सी मालने से डी तो कॉट 45 आ जायागा बी डी अपॉन एवी कॉट 45 वन होता है तो यह अब तो यह वाला ट्राइंगल देखें ए इस इस ट्राइंगल में देखें तो कॉट 60 है कॉट 60 जो है कि बी सी अपॉन अब अब कॉट 60 तो होता है वन बाई रूट 3 1 by root 3 ठीक है तो यह BC और BC कितना दे रखा है में यह हमें फाइन नट करना है इसे हम Y माल लेते हैं इसे Y माल लेते हैं अपन AB AB कितना दे रखा है में 1.500 मेटर तो Y आगया हमारा 150 upon root 3 ठीक है और यह हमें पता 1.500 है तो X निकल आगा इससे X हमारा आजाएगा 1.500 माइनस 1.500 upon root 3 ठीक है हमारा X आगया अब speed कैसे निकलेगी इस डिस्टैंस है upon time time है 2 minutes तो अगर हम minute को आर में कर दो यह तो मीटर रहा तो मीटर पर मीटर में आजाएगा तो इससे हम 150 common लेते हैं तो 1 upon 1 minus 1 upon root 3 upon 120 0 से 0 cancel out तो यह आजाएगा 5 upon 4 और यहाँ आजाएगा 1 minus 1 upon root 3 जो की equal होगा तो यह आजाएगा 0.5283 meter per second पर हमें answer दे रखा है kilometer per hour तो अगर इसमें 18 by 5 के multiply कर दें तो kilometer per hour में आजाएगा इससे calculate करेंगे 1.9 kilometer per hour यह हमारा answer आजाएगा जो की है option B आजाएगा